नमस्कार दोस्तों, Kisan ki awaaz यूट्यूब चैनल में आज फिर से आप सभी का स्वागत है। तो देखिए, डेयरी उद्योग में सफलता पाने के लिए पशु पोषण में उत्तम संतुलित आहार बहुत ही ज़रूरी होता है। आहार में भी रेशे की गुणवत्ता का सहभाग खूब महत्वपूर्ण होता है। गाय को भरपेट तथा गुणवत्ता युक्त रेशे वाला आहार मिल रहा है या नहीं, यह शंका हमें तब आती है जब हम नियमित रूप से पशु से मुलाकात लेते हैं और गायों के व्यवहार का बारीकी से निरीक्षण करते हैं। तब हमें पशु आहार व्यवस्थापन के बारे में बहुत महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है। जब हम गायों के व्यवहार को ध्यानपूर्वक देखते हैं तब हमें यह देखने को मिलता है कि कितनी गायें चारे के नाद के पास खड़ी होकर आहार खा रही हैं, कितनी गायें चारे के नाद के पास खड़ी होकर जुगाली कर रही हैं और कितनी गायें बैठकर जुगाली कर रही हैं, कितनी गायें बैठी हैं और आराम कर रही हैं। साधारणतः ये देखने में आया है कि हर वक्त अगर भरपेट भोजन उपलब्ध हो तो 20% से 30% गायें खाती रहती हैं और 80% गायें जो नहीं खा रही हैं वे जुगाली कर रही होंगी या आराम से पड़े पड़े जुगाली कर रही होंगी। और जुगाली करने वाली गायों के मुंह से झाग यानी कि फोम निकल रहा होगा। गायों के इस सामूहिक व्यवहार को अगर हम सांख्यिकी की दृष्टि से देखते हैं तो हमें यह मालूम पड़ता है कि पशु आहार में उत्तम प्रति की रेशे की मात्रा में कुछ तो गड़बड़ है। सूखे चारे में मुख्यतः रेशे की मात्रा अधिक होती है और प्रोटीन बहुत ही अल्प मात्रा में होता है। ऐसे समय में गोपालक को यह प्रश्न पड़ता है कि पशु आहार में सूखे की चारे की मात्रा कितनी होनी चाहिए। यहाँ हमें यह बात ध्यान में रखनी चाहिए कि गाय का स्वास्थ्य एवं उत्पादकता बनाए एवं बढ़ाने हेतु सूखे चारे की उचित मात्रा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। गाय का बड़ा पेट यानी रुमेन से आगे बढ़ने वाली खुराक की गति भी कम होती है। सूखे चारे की गुणवत्ता को जानने के लिए चारे में उपलब्ध एसिड डिटर्जेंट फाइबर और न्यूट्रल डिटर्जेंट फाइबर की मात्रा जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पशु आहार का विश्लेषण करने वाली प्रयोगशाला में परीक्षण करवा सकते हैं। एसिड डिटर्जेंट फाइबर के परीक्षण के से चारे में उपलब्ध सेलुलोज और लिग्निन की मात्रा की जानकारी मिलती है। सेलुलोज रेशे का पचनशील रूप है और लिग्निन अपचनशील रूप है। और एसिड डिटर्जेंट फाइबर परीक्षण में यह मालूम पड़ता है कि चारे में कितनी ऊर्जा उपलब्ध है। जिस पशु आहार में लंबी पत्तियों की मात्रा अधिक होती है, इसमें न्यूट्रल डिटर्जेंट फाइबर कम से कम 24% होना चाहिए। ऐसा नहीं होने पर रूमेन के अंदर का वातावरण गड़बड़ा सकता है, जो कि पशु के आरोग्य के लिए खतरा हो सकता है। अनुसंधानों द्वारा यह सिद्ध किया जा चुका है कि गायें जब कुदरती चरागाहों में चरती हैं तब वे अपनी पसंद व आवश्यकता के अनुसार चारा चुनने की एवं खाने की योग्यता रखती हैं। वे वही चारा खाना पसंद करती हैं जो उनके रूमेन की चयापचय क्रिया हेतु उचित होता है। चरते समय गायें अगर कुछ ऐसा खा ले जिससे रुमेन का वातावरण अतिशय अम्लीय हो जाए, तब गायें लंबी पत्तियों वाला चारा चुन चुन कर खाती हैं जिसमें रेशे की मात्रा अधिक होती है। ऐसे गायें अपने आहार को संतुलित कर लेती हैं। गौशाला में रहने वाले पशुओं को जब आहार देते हैं तब पशुओं के पास शरीर की आवश्यकता अनुसार खुराक चुनने की आज़ादी नहीं होती, उन्हें वही खाना पड़ता है जो उनका मालिक उन्हें दे रहा है। और तो और पशु आहार भी पिसा हुआ होता है।
और इस कारण से पशु उस आहार से न तो अपने योग्य खुराक आहार चुन सकता है। पशु आहार की बोरी पर पशु आहार के पोषक मुख्यों के संदर्भ में सिर्फ कच्चा रेशा की मात्रा के बारे में लिखा होता है, परंतु इस कच्चे रेशे में एडीएफ और एनडीएफ की मात्रा के बारे में कोई जानकारी नहीं देते हैं। और सर्वसाधारण नियमानुसार आहार में जब कच्चे रेशे की मात्रा अधिक होती है तो यह दर्शाया जाता है कि आहार में घास चारे की मात्रा भी आधी है। अगर पशु आहार की बोरी पर ऐसा लिखा है कि आहार में घास चारे की मात्रा कम है परंतु कच्चे रेशे की मात्रा अधिक है, तब यह समझना चाहिए कि पशु आहार में उपलब्ध रेशा रुमेन की चयापचय क्रियाओं के लिए अपूर्ण है। अनेक शोधों से यह सिद्ध हो चुका है कि गायों के अगर बन बनाया आहार देते हैं और जिसमें घास चारा नहीं मिला होता तो वह संतुलित आहार नहीं कहलाएगा। इसलिए यह बहुत ज़रूरी है कि पशु आहार बनाने वाली कंपनियों के आहार में कम से कम 26% कच्चा रेशा मिलाना ही चाहिए। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी आज की video अच्छी लगी हो तो आप इस video को लाइक कर दें, इस video को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और साथ ही Kisan ki awaaz यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन ज़रूर दबाएँ। धन्यवाद।